सबसे पहला सवाल, कितनी मजबूती के साथ इंडिया गठबंधन जो है वो आगे बढ़ रहा है लोकसभा चुनाव के लिए?
ये 2014 और 2019 के जो आम चुनाव थे, वो मोदी जी के नारे, मोदी जी के आकर्षण से बने हुए थे और जो उन्होंने सपने दिखाए थे कि हम अमुक अमुक काम करेंगे इतने वर्षों में, उसको लेकर के जीते हुए चुनाव थे और ना कोई चेहरा सामने था, ना कोई कार्यक्रम सामने था, ना विपक्षी दलों की एकता कायम थी। पिछले कुछ दिनों से जो शासक दल की मनमानी है, चाहे वो संवैधानिक संस्थाओं का तिरस्कार हो, चाहे संसद में विपक्ष को गैरहाजिर करने का षड्यंत्र हो, किसानों की आय दूनी करने का 2014 का चाहे वायदा हो, और अब जो करंट में जो इशू है वो 1931 से लेकर के आज तक कोई जातिगत जनगणना नहीं हुई। तो आज़ादी का जो हम अमृत काल मना रहे हैं, उसमें उन वर्गों को, उन समूहों को ये जानने का अधिकार है कि उनका कितना आर्थिक सामाजिक एम्पावरमेंट हुआ है। nitish kumar जी ने उस असंभव को संभव करके दिखाया, जब 90 वर्ष के अंतराल के बाद उन्होंने जातिगत जनगणना, जनगणना के आर्थिक और सामाजिक, ये भी प्रचार गलत है कि खाली जातिगत, उन्होंने आर्थिक सर्वेक्षण भी कराया, कितनी जमीन है, कितने लोग परिवार में नौकरी करते हैं, क्या शैक्षणिक स्थिति है, कितना कर्जा है, वगैरह वगैरह, कार है, साइकिल है, मोटरसाइकिल है, ये सारा उन्होंने किया। और उसके बाद वो सारे देश में इन वर्गों के आकर्षण के केंद्र हो गए। दूसरा, संविधान की बनी हुई और सुप्रीम कोर्ट की बनी हुई सीमा रेखा थी कि 50% से ज़्यादा आरक्षण की सीमा रेखा नहीं बढ़ेगी। केंद्र सरकार के ईडब्ल्यूएस आरक्षण के बाद वो 60% होगी और Bihar सरकार ने इसको 75% कर दिया। तो ये जो सोशल फ्रंट पर जो एम्पावरमेंट का काम पूरा किया nitish kumar जी ने, वो पूरे देश में आकर्षण के केंद्र बने हुए हैं। और मैं एक चीज़ और इसमें जोड़ना चाहता हूँ, ये इंडिया गठबंधन भी nitish kumar भी इसके निर्माता हैं। पिछले साल सितंबर के महीने में nitish kumar जी, तेजस्वी यादव जी और मैं खुद भी चौधरी देवीलाल की जयंती के अवसर पर हिसार गए थे। आप याद कीजिए, उस समय तीसरा मोर्चा बन रहा था, गैर कांग्रेसी गैर bjp. उसमें ममता दीदी थी, अखिलेश यादव जी थे और के चंद्रशेखर राव जी सबसे ज्यादा एक्टिव थे उसमें, और अरविंद केजरीवाल थे। इनका मानना है कि ना congress ना bjp.
हिसार की उसी सभा में nitish kumar ने ओम प्रकाश चौटाला जी को और सुखबीर बादल जी को पर्सनली रिक्वेस्ट किया कि मेरी बात मानिए, बगैर congress को साथ लिए कोई मोर्चा इफेक्टिव नहीं हो पाएगा bjp के खिलाफ, उनकी जिस तरह की बढ़ती हुई ताकत है, इसलिए गैर कांग्रेसवाद छोड़िए। और उसी के बाद उन्होंने पटना में असंभव को संभव करके दिखाया। इधर खड़गे जी थे, इधर केजरीवाल जी थे, इधर rahul gandhi थे, इधर mamata banerjee थी और इधर अखिलेश यादव जी थे। पहली मीटिंग हुई, कामयाब मीटिंग हुई। उसके बाद फिर लालू जी और नीतीश जी सोनिया जी से और राहुल जी से मिले, लेकिन बहुत धीमी गति से इंडिया का कामकाज चला। इसका हमको अफसोस है, जिसको nitish kumar जी भी कई बार प्रदर्शित कर चुके हैं। और चलते चलते ये कारवां मुंबई तक पहुंचा, जिसमें कई कमेटी बनी, लेकिन किसी कमेटी की आज तक कोई मीटिंग भी नहीं हुई है। मैं भी एक कमेटी का मेंबर हूं। इतना आग्रह हमारा जरूर बड़ी पार्टी से रहता है कि भारतीय जनता पार्टी की जो बढ़ी हुई चुनौती है, <clears throat> उनका जो संगठन है, उनके जो पोलराइजेशन के नारे हैं, उसके मुकाबले में हमें अपनी गति को तेज करना चाहिए।